नमस्कार, भारत वन देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। आज की बड़ी खबर के साथ पेश हैं आज की मुख्य खबर। आपको बता दें कि विश्वविद्यालय और कॉलेजों की अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को लेकर यूजीसी ने जारी किया एक बयान। जी हाँ, आज की खबर है ये, दैनिक जागरण की खबर है और पूरी खबर डिटेल से आपको बता देते हैं कि क्या खबर है। विश्वविद्यालय की अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को लेकर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी ने एक बार फिर से ज़रूरी करार देते हुए इसे छात्रों के व्यापक हित में बताया है। ऐसे में राज्य परीक्षाओं को लेकर कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले छात्रों के हितों और शैक्षणिक गुणवत्ता पर पड़ने वाले प्रभाव का भी आंकलन करें। वहीं परीक्षाओं को लेकर जारी गाइडलाइन पर यूजीसी का कहना है कि आयोग के रेगुलेशन के तहत सभी विश्वविद्यालय उसे मानने के लिए बाध्य हैं। हालांकि ये विवाद का समय नहीं है, सभी विश्वविद्यालय को तय गाइडलाइन के तहत परीक्षाएं करानी चाहिए। जी हाँ, यहीं से खबर समझ में आ जाती है कि जो यूजीसी है, जो पूरा कंट्रोल करती है सभी यूनिवर्सिटियों को देखती है, यूजीसी ही यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ही सभी यूनिवर्सिटियों को देखता है, उनकी जो गाइडलाइन तय करता है सभी इसी के अंडर में ही होती हैं। आप सभी को पता है कि तीन प्रकार की यूनिवर्सिटियाँ हैं, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और डीम्ड यूनिवर्सिटी है। ऐसे में जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं उनमें तो डायरेक्ट सभी में हालांकि यूजीसी की ही चलती है, लेकिन गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट रूप से चलती है और प्राइवेटों में कुछ हल्के हल्के उनके जो नियम हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटी उनमें हल्के हल्के नियमों में थोड़ी सी डील है। ऐसे में देखते हुए आप सभी को पता है कि जब तक यूजीसी कोई भी बड़ा कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं करती तब तक स्टेट यूनिवर्सिटी कुछ खास नहीं कर सकती। यानी का चलनी तो बाप तो बाप होता है, यानी कि यूजीसी सभी का बाप है। और यूजीसी ने कह दिया है कि उनका एक तरीके से क्लियर है कि बच्चों का सही तरीके से अगर आंकलन करना है तो एग्ज़ाम तो कराने ही होंगे, यानी डायरेक्ट हम बच्चों को पास नहीं कर सकते, उनके एग्ज़ाम तो लेने पड़ेंगे। अब एग्ज़ाम का कोई भी मोड हो सकता है, ऑनलाइन तरीका भी हो सकता है उसका, ऑफलाइन तरीका भी हो सकता है। ऑनलाइन में जैसे कंप्यूटर से भी एग्ज़ाम लिए जा सकते हैं और ऑफलाइन में जैसे आप बीए के देते आए हैं एग्ज़ाम अभी तक, मास्टर डिग्री के देते हैं एग्ज़ाम, लिखित रूप में जो एग्ज़ाम होते हैं, पेपर पर जो एग्ज़ाम होते हैं। आगे खबर को पढ़ लेते हैं कि सभी राज्यों को भेजी गई संशोधित गाइडलाइन और परीक्षाओं को लेकर तैयार की गई एसओपी। आयोग के सचिव रजनीश जैन ने, यूजीसी के आयोग हैं उनके जो सचिव हैं रजनीश जैन ने कहा है कि सभी राज्यों की परीक्षाओं को लेकर जारी गाइडलाइन और उसे कराने के लिए तय किए गए मानकों का ब्यौरा भेज दिया है। यानी इन्होंने तय कर लिया कि एग्ज़ाम कराने हैं और उन्होंने ब्यौरा भी भेज दिया है। फिर भी यदि विश्वविद्यालयों को किसी भी मुद्दे को लेकर कोई भ्रम है तो वह संपर्क करें। उन्होंने कहा कि जहाँ तक बात परीक्षाओं की है तो कोरोना संकट के चलते वह पहले से इसे लेकर विश्वविद्यालयों की काफ़ी सहूलियतें दे चुका है। इसमें वह ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी तरीके से करा सकता है, जिन्हें वह ओपन बुक एग्ज़ाम, एमसीक्यू यानी मल्टी चॉइस क्वेश्चन जैसी परीक्षाओं के तरीके भी अपना सकता है। तो ये खबर थी, इसमें ये कहा गया है कि यूजीसी बिल्कुल क्लियर है कि बच्चों के एग्ज़ाम कराने हैं और आप सभी तैयार रहें, आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं। अभी आने वाली खबर के हिसाब से ये क्लियर हो जाएगा कि एग्ज़ाम पक्के हैं, पक्के होने हैं या फिर इस प्रकार की और भी खबरें आएंगी। आपको खबर कैसी लग रही है, क्या आप एजुकेशन से जुड़े हैं तो अपने कमेंट ज़रूर दीजिए। साथ ही आने वाली और भी खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहिए भारत वन न्यूज़ पर। धन्यवाद।